raqesh bapat की जिस तरीके से लड़ाइयाँ होना शुरू हो गई हैं bigg boss के घर में और जिस तरीके से उनको संडे के वार के दिन स्पाइनलेस बोला गया था, लोग बोल रहे हैं राकेश घर के अंदर कुछ कर नहीं रहे हैं, he is acting very sober, he is not doing anything, वो लड़ाइयों में नहीं पड़ रहे हैं, झगड़ों में नहीं पड़ रहे हैं। तो उन सारी ही बातों को कॉन्ट्रोडिक्ट करते हुए, उन सारी बातों को जो है डिफेंड करने के लिए सामने आ गई हैं raqesh bapat की एक्स वाइफ ridhi Dogra. जी हाँ, ridhi Dogra भी एक अच्छी खासी पॉपुलर Actress है जिनको आपने कई सारे शोज में देखा होगा। वो raqesh bapat के साथ एक लंबे समय तक शादीशुदा थी और अब उन्हीं के सपोर्ट में सामने आई हैं after the marriage is ended and Rakesh has gone into the Bigg Boss OTT house. क्या बोल रही हैं रिधि, जान लीजिए इस वीडियो के अंदर। Hello, this is Lisa Gangwani. बता दूं आपको कि ridhi Dogra जो हैं raqesh bapat के सपोर्ट में उतरती हुई नजर आई हैं और बोलती हुई नजर आई हैं कि किस तरीके से raqesh bapat जो है एक अलग पर्सनालिटी के साथ शो में गए हैं और हमेशा लड़ाई झगड़े शो में चल जाए ऐसा ज़रूरी नहीं होता है। कभी एक राइटियस इंसान, एक जो सही का साथ देने वाला इंसान, एक क्वाइट इंसान, एक काम इंसान और अपना गेम शांति से खेलने वाला इंसान भी आगे बढ़ जाता है। भाई सीजन्स दर सीजन हमने देखा है किस तरीके से ऐसे लोग भी आगे बढ़े हैं। And the best example of it is last year's contestant Abhinav Shukla, जो कि एंड एंड तक एलिमिनेट नहीं हो रहे थे। उसके बाद जो है एक ऐसी स्ट्रैटेजी रची गई थी कि उसमें अभिनव का नाम कट ही जाता, जो कि थी कि क-, जो कनेक्शन वीक हुई थी उसमें जो कनेक्शंस आए थे उन्होंने निकाला था अभिनव शुक्ला को। ऑडियंसेस तो बहुत पसंद कर रही थी अभिनव को, वो निकालने के लिए तैयार नहीं थी। तो ऐसे में रिधि का जो कहना है कि राकेश एक अलग पर्सनालिटी के साथ गए, उसी से दिल जीतेंगे लोगों का, हमको लग रही है ये बात बहुत ज़्यादा कन्विंसिंग। लेकिन आप लोग इस बात पर क्या कहेंगे, लिख दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। बाकी मैं चैनल के साथ जुड़े रहिए और भी खबरें हैं लगातार ऐसे ही आप तक पहुंचाते रहेंगे।